तो आज हम सीखने वाले हैं high-end portrait retouching ध्यान देने की बात यह है यह high-end beauty retouching बिलकुल नहीं है क्योंकि high-end beauty retouching and high-end portrait retouching में बहुत डिफ्रेंस है portrait shot हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जो skin है वो जहाँ सहादा natural लगे उसके जो features है model के वो change नहों but in the other hand in beauty retouching हमारा main focus रहता है कि जो product है जो की makeup है या फिर makeup artist का जो काम है या कोई भी beauty product है उस पर जादा focus हो कि उसका कितना असर होता है तो हम कई बार थोड़ा unnatural भी कर देते हैं उसको तो इस विरे से यह हमें ध्यान रखना है कि यह high-end portrait retouching है so here's the video अगर आप चाहें तो इस video को थोड़ा slow करके भी देख सकते हैं यह video शुरू से लेके आखर तक देखें यह video थोड़ा boring हो सकता है जो लोग इसमें interested नहीं है लेकिन यह सीखने के लिए बहुत ज़रूरी है कर दो हुआ ज़ता है झाल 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 झाल